नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं लूसेंट के, यानी कि जो पूरा लूसेंट है उन सभी से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, मैंने आप लोगों को कराना है एक हज़ार क्वेश्चन, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो के साथ बने रहिए, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सब क्वेश्चंस बताऊंगा, आप लोगों को बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिए, अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो कहाँ हुई थी भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति? तो बोध गया में। अगला है फ्रेंड्स, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो आर्य समाज की स्थापना सरस्वती दयानंद ने की थी। पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? तो पंजाबी भाषा की लिपि जो है गुरुमुखी है, ठीक है। चलिए अगला है फ्रेंड्स, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो भारत की जो मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा है वो है कन्याकुमारी, याद रखिएगा। भारत का जो दक्षिणतम बिंदु है फ्रेंड्स वो है कन्याकुमारी, याद रखिएगा इसे। अगला है फ्रेंड्स, भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो वो है अरुणाचल प्रदेश में निकलता है, ठीक है। इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो मधुमेह के बीमारी के उपचार में होता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, बिहू राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार कौन है? तो बिहू राज्य का जो प्रसिद्ध त्यौहार है फ्रेंड्स वो किस राज्य का है? तो बिहू जो है असम राज्य का है प्रसिद्ध त्यौहार। अगला है फ्रेंड्स, कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो वो है विटामिन सी। आंवले में जो है विटामिन सी प्रचुर मात्रा में रहता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो विलियम बेंटिक था, ठीक है। विलियम बेंटिक जो है भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। आपको बताना है फ्रेंड्स, बंगाल का पहला गवर्नर कौन था, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आप लोगों को करना है बंगाल का पहला गवर्नर कौन था, ठीक है। मैं इस वीडियो के बाद जो है गवर्नर से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं कराऊंगा, ठीक है। लेकिन आपको फिलहाल कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि बंगाल का जो पहला गवर्नर कौन था। अगला है फ्रेंड्स, कागज़ का आविष्कार किस देश में हुआ था? तो कागज़ का आविष्कार जो है सर्वप्रथम चीन में हुआ था, ठीक है। चीन में जो है सर्वप्रथम कागज़ का आविष्कार हुआ था। अगला है फ्रेंड्स, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? तो गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। फ्रेंड्स, आप लोगों को पता होना चाहिए, राष्ट्रपति जो है तीनों सेनाओं का जो है जो है प्रमुख होता है, ठीक है। चाहे थल सेना हो, जल सेना हो या वायु सेना हो, उन तीनों का जो है प्रमुख कौन होता है? राष्ट्रपति होता है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए आगे देखते हैं।
आगे फ्रेंड्स कि रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? तो रतौंधी जो है विटामिन ए की कमी से होता है और विटामिन ए जो है प्रचुर मात्रा में गाजर में पाया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा। अगला है फ्रेंड्स, पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तो पोंगल जो है फ्रेंड्स तमिलनाडु का त्यौहार है और बिहू असम का है, ठीक है। अगला फ्रेंड्स, गिद्ध और भांगड़ा किस राज्य के लोक नृत्य है? तो वो पंजाब का है, ठीक है। अधिकतर जो आपको फ्रेंड्स गिद्ध जो है पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। वैसे भांगड़ा तो आपको पता ही होगा कि पंजाब का है, लेकिन गिद्ध भी याद रखिएगा कि पंजाब का ही लोक नृत्य है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? तो टेलीविज़न का जो आविष्कार किया था, टीवी का जो आविष्कार किया था फ्रेंड्स, वो जॉन लोगी बेयर्ड ने किया था, ठीक है। सीधा आप बेयर्ड याद रखिएगा, ठीक है, जॉन बेयर्ड। अगला है फ्रेंड्स, भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? तो रजिया सुल्तान जो है भारत की पहली महिला शासिका थी। अगला है फ्रेंड्स कि मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? तो मछली जो है फ्रेंड्स गलफड़ों की सहायता से सांस लेती है। अगला है फ्रेंड्स, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया था, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, जालियांवाला बाग हत्याकांड कब व कहाँ हुआ था? तो कब हुआ था? तो 1919 में हुआ था और कहाँ हुआ था? तो अमृतसर पंजाब में हुआ था, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो पंजाब केसरी लाला लाजपत राय को कहा जाता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, सा, सैंडर्स की हत्या किसने की थी? तो सैंडर्स की जो हत्या की थी वो भगत सिंह ने की थी, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो अठारह सौ सत्तावन के जो सैनिक क्रांति हुई थी फ्रेंड्स, तो उसमें से सबसे जो पहला बलिदान दिया था वो मंगल पांडे ने दिया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स कि भारत की जो पहली महिला राज्यपाल थी वो कौन थी? तो भारत की जो पहली राज्यपाल थी महिला वो सरोजिनी नायडू थी, जो कि यूपी की थी, ठीक है। आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स, सरोजिनी नायडू जो है भारत की पहली महिला राज्यपाल थी यूपी की, और पहली मुख्यमंत्री जो महिला थी वो भी यूपी की ही थी। कौन थी? सुचेता कृपलानी, ठीक है। आपको ये बात याद होनी चाहिए और पता होनी चाहिए क्योंकि ये बार-बार पूछा जाता है। अगला है फ्रेंड्स, माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? दो बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली जो पहली महिला थी वो संतोष यादव थी, याद रखिएगा। अगला फ्रेंड्स, ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई थी।
अगला है फ्रेंड्स, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम था मूल शंकर। याद रखिएगा, ये पूछा जाता है एग्जाम में कि स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था, तो मूल नाम था मूल शंकर, ठीक है। चलिए अगला है फ्रेंड्स कि वेदों की ओर लौटो, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? दयानंद सरस्वती ने, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की थी। अगला है फ्रेंड्स, वास्को डिगामा भारत कब आया? तो वास्को डिगामा भारत जो है चौदह सौ अंठानवे में आया था। कहाँ पे? कालीकट बंदरगाह में आया था, ठीक है। और वहाँ पे जमोरिन नाम का एक राजा था जिन्होंने उनका स्वागत किया था, ठीक है। इससे पहले भारत की खोज के लिए जो है फ्रेंड्स कोलंबस निकला था, लेकिन वो भटकते हुए अमेरिका जा पहुंचा, ठीक है। तो उसके बाद जो है यहाँ पे जो है वास्को डी गामा आया था खोजते खोजते चौदह सौ अंठानवे में भारत, ठीक है। इससे पहले कोलंबस निकला था, वो जा सीधा वो कहाँ पहुँच गया फ्रेंड्स? वो अमेरिका पहुँच गया चौदह सौ बानवे में, ठीक है। चौदह सौ बानवे में अमेरिका पहुँच गया और वो अमेरिका की खोज कर डाला कौन? कोलंबस। कब? चौदह सौ बानवे में। और चौदह सौ अंठानवे में भारत की खोज हुई वास्को डी गामा के द्वारा, ठीक है। बिल्कुल ये आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अगला है फ्रेंड्स, वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? बिल्कुल ये पुर्तगाल का रहने वाला था, ठीक है। वास्को डी गामा जो है कहाँ का रहने वाला था? पुर्तगाल का रहने वाला था, बिल्कुल। अगला है फ्रेंड्स, हवा महल कहाँ स्थित है? हवा महल जयपुर में स्थित है। जयपुर कहाँ है फ्रेंड्स? तो राजस्थान में है, ठीक है, बिल्कुल। चलिए अगला है फ्रेंड्स कि सिख धर्म का संस्थापक, सिख धर्म का संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? तो सिख धर्म का जो संस्थापक है फ्रेंड्स वो गुरु नानक को माना जाता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, सिखों का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? तो सिखों का जो प्रमुख त्यौहार होता है फ्रेंड्स वो वैसाखी होता है, ठीक है। वैसाखी एक पर्व होता है, एक त्यौहार होता है जो कि सिखों का एक प्रमुख त्यौहार माना जाता है। अगला है फ्रेंड्स, लौह पुरुष की महा किस महापुरुष को कहा जाता है? तो लौह पुरुष जो है फ्रेंड्स सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? बिल्कुल इजी है, नेताजी जो है सुभाष चंद्र बोस को कहा जाता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम है? तो दिल्ली स्थित जो लाल बहादुर की शास्त्री है फ्रेंड्स, समाधि है फ्रेंड्स, वो विजय घाट के नाम से जाना जाता है लाल बहादुर शास्त्री का, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, महाभारत के रचयिता कौन है? तो महाभारत के रचयिता कौन है? महर्षि वेदव्यास हैं, ठीक है। चलिए अगला है फ्रेंड्स, अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी? तो चाणक्य ने लिखी, ठीक है।
अगला है फ्रेंड्स कि जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो लाल बहादुर शास्त्री ने ही दिया था। क्या? जय जवान जय किसान, ठीक है, इनका नारा दिया था। अगला है फ्रेंड्स, संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन होता है? तो अस्थायी अध्यक्ष जो था जो था वो था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। संविधान सभा का जो अस्थायी अध्यक्ष था वो कौन था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला है फ्रेंड्स, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे फ्रेंड्स वो भीमराव अंबेडकर थे। यहाँ पे आप लोग एक बात ध्यान रखिएगा, यहाँ पे अस्थायी पूछा गया है, अस्थायी अध्यक्ष तो राजेंद्र प्रसाद होगा, ठीक है। चलिए अगला है फ्रेंड्स, विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो विश्व रेड क्रॉस दिवस जो है 8 मई को मनाया जाता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि सूर्योदय का देश, सूर्योदय का देश किस देश को कहा जाता है? तो सूर्योदय का देश जो है फ्रेंड्स वो जापान को कहा जाता है और जापान की राजधानी क्या है फ्रेंड्स? टोक्यो है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो आप लोगों को पता होगा 8 मार्च को मनाया जाता है। अगला फ्रेंड्स, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन है? गोवा है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? गोवा है, बिल्कुल। और आप लोगों को बता, अब जैसे मैं आप लोगों को बता देता हूं कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य जो है अभी राजस्थान है और जनसंख्या की दृष्टि से यूपी है, ठीक है। चलिए अगला है फ्रेंड्स, ओनम किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो ओनम जो है फ्रेंड्स केरल का जो है प्रसिद्ध त्यौहार है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? तो 1911 में दिल्ली जो है भारत की राजधानी बनी, इससे पहले कोलकाता राजधानी थी, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स कि सबसे अगला है सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो सबसे चमकीला ग्रह जो है शुक्र है, ठीक है। शुक्र को जो है भोर का तारा एंड सांझ का तारा भी कहा जाता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन है? तो भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है? तो मोर है। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? तो गंगा डॉल्फिन है, डॉल्फिन को कहा जाता है, ठीक है, जलीय जीव है। और भारत का जो राष्ट्रीय फल है वो तो सभी को पता होगा, आम है। भारत का जो राष्ट्रीय फूल है कौन सा है? कमल है, बिल्कुल राइट है। भारत का जो राष्ट्रीय पेड़ है फ्रेंड्स वो बरगद है, ठीक है। राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? बरगद है। और राष्ट्रीय खेल कौन सा है? हॉकी है, बिल्कुल राइट आंसर। चलिए अगला, अगला है फ्रेंड्स कि भारत की राष्ट्रीय झंडे की लंबाई और चौड़ाई में अनुपात कितना होता है? बिल्कुल ये इंपॉर्टेंट है, तीन अनुपात दो होता है। इसका मतलब हुआ है फ्रेंड्स कि अगर आप लंबाई छः लेते हो तो आपको चौड़ाई चार लेनी होगी, ठीक है। अगर आप लंबाई अगर आप लंबाई जितना भी लो उसी के रेशियो के अनुसार जो है आपको हमेशा रेशियो तीन दशमलव दो ही रखना है, ठीक है, तभी आप जो है एक भारत का जो है राष्ट्रीय झंडा का निर्माण कर सकते हो, ठीक है। तो भारतीय झंडा का जो लंबाई होता है वो तीन के रेशियो में होता है और चौड़ाई दो के रेशियो में होता है, यानी कि दो तीन रेशियो दो होता है। अगला फ्रेंड्स, भारत का जो राष्ट्रगान किसने लिखा था? तो भारत का जो राष्ट्रगान लिखा था फ्रेंड्स वो रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था, ठीक है। और भारत का जो राष्ट्रीय गीत लिखा था फ्रेंड्स वो किसने लिखा था? तो यहाँ पे, हाँ, यहाँ पे है वंदे मातरम जो भारत का राष्ट्रीय गीत है। यहाँ पे पूछा गया है भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? तो वंदे मातरम है, ठीक है। अब भारत का राष्ट्रीय कौन कौन सा है? जनगण मन, ठीक है। अगला फ्रेंड्स, भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा है, ठीक है। तीनों को याद रखिएगा आप लोग। भारत का राष्ट्रीय गान किसने लिखा? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने। भारत का राष्ट्रीय गान क्या है? तो जन गण मन, ठीक है। अब भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है। और भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा? तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन से फ्रेंड्स कि महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा था? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने जो है सबसे पहले यह वर्ड यूज किया था। अगला है फ्रेंड्स, हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? तो शक संवत है हमारा राष्ट्रीय पंचांग, बिल्कुल याद रखिएगा। हमारा जो राष्ट्रीय पंचांग है फ्रेंड्स वो शक संवत के अंतर्गत आता है, यानी शक संवत से है। अगला है फ्रेंड्स कि राष्ट्रीय गान गाने की अवधि कितनी होती है? तो बावन सेकेंड में जो है राष्ट्रीय गान को गाने की अवधि होती है। अगला है फ्रेंड्स, रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? तो हेनरी बेकुरल ने की थी, ठीक है। हेनरी बेकुरल ने जो है रेडियो एक्टिविटी का जो है खोज की थी। चलिए, पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? पेसमेकर हृदय, हृदय से है, क्योंकि हृदय की गति को मापने वाला जो है पेसमेकर ही यंत्र होता है फ्रेंड्स। तो पेसमेकर का संबंध जो है शरीर के किस अंग से है? हृदय से है, बिल्कुल। अगला है फ्रेंड्स, मानव शरीर की, की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो पीयूष ग्रंथि को, याद रखिएगा, पीयूष ग्रंथि को जो है मानव शरीर की ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। अगला है फ्रेंड्स, कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? तो हीरा जो है सर्वाधिक शुद्ध रूप है। अगला है फ्रेंड्स, एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो रॉन्टजन ने जो है एक्सरे का आविष्कार किया था, ठीक है, याद रखिएगा। रेडियो एक्टिविटी की खोज हेनरी बेकुरल ने, एक्सरे की खोज रॉन्टजन ने किया था, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था? तो तांबा का प्रयोग जो है सबसे पहले किया गया था, ठीक है। और किस जानवर को सबसे पहले पालतू बनाया गया था? तो कुत्ता को सबसे पहले जो है पालतू बनाया गया था, याद रखिएगा। अगला है फ्रेंड्स, अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई देता है? तो अंतरिक्ष यात्री जो को जो अंतरिक्ष की यात्रा करते हैं फ्रेंड्स, उसको जो बाह्य आकाश होता है, बाहर का जो आकाश होता है वो हमेशा जो काला ही दिखाई देता है, ठीक है, याद रखिएगा इसे।
चलिए अगला है फ्रेंड्स कि दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? तो दूरबीन का आविष्कार गैलीलियो ने किया था, ठीक है, याद रखिएगा दूरबीन, ठीक है, दूर की वस्तु को देखने के लिए जो दूरबीन का आविष्कार किया गया था फ्रेंड्स वो गैलीलियो के द्वारा ही किया गया था। अगला है फ्रेंड्स कि दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि का नाम क्या है? तो राजघाट है, याद रखिएगा महात्मा गांधी की जो समाधि स्थल है उनका नाम क्या है? राजघाट है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है फ्रेंड्स कि भारत में पहली रेल कहाँ से कहाँ तक चली थी? तो भारत में जो पहली रेल चली थी फ्रेंड्स वो मुंबई से थाने के बीच में चली थी, याद रखिएगा, ठीक है, मुंबई से थाने के बीच चली थी। उस ट्रेन का नाम क्या था फ्रेंड्स? तो ब्लैक ब्यूटी नाम का एक ट्रेन था जो कि मुंबई से थाने के बीच में चली थी, ठीक है। कब चली थी? तो अठारह सौ तिरपन में चली थी, याद रखिएगा, ब्लैक ब्यूटी नाम का, ठीक है, अठारह सौ तिरपन में चली थी, ठीक है। चलिए आगे का देखिए क्वेश्चन क्या है फ्रेंड्स। आगे भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर से आरंभ हुई थी? तो आरंभ जो हुई थी सबसे पहले मेट्रो रेल की अगर बात की जाए फ्रेंड्स वो कलकत्ता में आरंभ हुई थी, ठीक है। चलिए अगला है फ्रेंड्स कि भारत में रेल का आरंभ कब किस सन हुआ था? अठारह सौ तिरपन, मैंने पहले भी बता दिया, अठारह सौ तिरपन में हुआ था। अगला है फ्रेंड्स कि प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? तो प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री जो थे, अंतरिक्ष पे जाने वाले जो प्रथम भारतीय थे वो राकेश शर्मा थे। कब गए थे? उन्नीस सौ चौरासी में गए थे, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो मैंने आपको ऊपर में भी बताया था कि कि सरोजिनी नायडू जो थी वो भारत की प्रथम और महिला राज्यपाल थी और मुख्यमंत्री है सुचेता कृपलानी जी, याद रखिएगा। कहाँ के? यूपी के थे, याद रखिएगा। अगला है फ्रेंड्स हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो हरियाणा के जो पहले मुख्यमंत्री थे तो भगवत दयाल शर्मा थे, ठीक है, भगवत दयाल शर्मा थे हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री। अगला फ्रेंड्स संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? ये पूछा जाएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना जो है 1945 में हुई थी, 24 अक्टूबर 1945 में। अगला अगला है फ्रेंड्स कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो न्यू न्यूयॉर्क में है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है और इसके जो सचिव जो है फ्रेंड्स, महासचिव कौन है? पहले महासचिव कौन थे? तो, तो त्रिगवेली थे, ठीक है। त्रिगवेली जो है महासचिव थे पहले, किसका? संयुक्त राष्ट्र संघ का। अगला है फ्रेंड्स इस समय संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने देश शामिल है इस समय संयुक्त राष्ट्र संघ में? तो एक सौ तिरानवे देश जो है शामिल है, कुल एक सौ तिरानवे देश जो है शामिल है किसमें? संयुक्त राष्ट्र संघ में। अगला है फ्रेंड्स संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद के कितने देश सदस्य हैं? तो पंद्रह जो है सुरक्षा परिषद के सदस्य हैं, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के कितने देश अस्थायी सदस्य हैं? तो पांच जो है अस्थायी सदस्य हैं, ठीक है।
चलिए अगला है फ्रेंड्स, किस के अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो है द हेग हॉलैंड में स्थित है, ठीक है, द हेग हॉलैंड में स्थित है। अगला फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? तो बान की मून जो है संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव हैं। अगला है फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो अटल बिहारी वाजपेयी जो है संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में सबसे पहले भाषण दिए थे अटल बिहारी वाजपेयी जी ने। अगला है फ्रेंड्स कि संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के जो अस्थायी सुरक्षा परिषद थे फ्रेंड्स, उसके लिए अस्थायी सदस्य जो है दो वर्ष के लिए चुने जाते थे। अगला है फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र संघ का एक सौ तिरानवा सदस्य कौन सा देश बना? तो दक्षिण सूडान जो है एक सौ तिरानवा देश बना, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, किस विटामिन की कमी से खून का रुकावट बंद नहीं होता है? तो विटामिन के की कमी से जो है खून की रुकावट जो है बंद नहीं होता है। अगला है फ्रेंड्स कि हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो हिंदी दिवस जो है चौदह सितंबर को मनाया जाता है। अगला है फ्रेंड्स कि संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया? तो अनुच्छेद 343 के द्वारा राष्ट्रभाषा घोषित किया गया है। अनुच्छेद 343 के द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया देश का। अगला है फ्रेंड्स, ओलंपिक खेलों की एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले एकमात्र भारतीय कौन है? तो अभिनव बिंद्रा है। अगला है फ्रेंड्स कि ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों बाद होता है? तो चार वर्ष के बाद जो है ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाता है। अगला है फ्रेंड्स कि सन 2016 में ओलंपिक खेल कहाँ होंगे, यानी होंगे या हो गए, ठीक है, तो रियो डी जेनेरो में। अगला है फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। चलिए अगला अगला है फ्रेंड्स कि हरियाणा की कौन सी नस्ल की भैंस प्रसिद्ध है? तो हरियाणा में जो है फ्रेंड्स वो मुर्रा मुर्रा जो होता है, मुर्रा जो नस्ल की जो भैंस होती है वो हरियाणा में काफ़ी प्रसिद्ध है, मुर्रा, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, प्रसिद्ध शीतलता माता मंदिर कहाँ स्थित है? तो गुड़गांव में स्थित है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, विशाल हरियाणा पार्टी किसने बनाई थी? तो राव वीरेंद्र सिंह ने बनाई थी, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, हरियाणा का क्षेत्रफल कितना वर्ग किलोमीटर है? तो हरियाणा का जो क्षेत्रफल है वो लगभग four four two one two वर्ग किलोमीटर है, ठीक है।
चलिए अगला है फ्रेंड्स, हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? मैंने ऊपर में बताया था, भगवत दयाल शर्मा थे। अगला है फ्रेंड्स, किस देश की स्थल सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है? वो बिल्कुल चीन, ये बार बार पूछा जाता है फ्रेंड्स, चीन, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने लूसेंट का एक छोटा सा पार्ट आपको मैंने कराया। मैं एक ऐसा वीडियो बनाऊंगा जिसमें से आपको टोटल हज़ार क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है, टोटल हज़ार क्वेश्चंस मिलेंगे। अभी मैंने कुल 103 क्वेश्चंस कराया, आगे के वीडियो में 103 से आगे कराऊंगा। उसके बाद टोटल हज़ार तक कराने के बाद मैं एक ही वीडियो में टोटल 1000 क्वेश्चंस को जो है इंक्लूड कर दूंगा, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट जरूर करें और लाइक करके वीडियो को शेयर जरूर कर दें, ठीक है फ्रेंड्स। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह का वीडियो आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।